दोस्तों नमस्कार, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। दोस्तों आज हम बात करेंगे वृश्चिक लव राशिफल जनवरी 2021, scorpio love horoscope. दोस्तों स्कॉर्पियो साइन, मून साइन, चंद्र राशि के आधार पर यह लव राशिफल है। साल 2021 का पहला महीना यानी जनवरी का महीना आपके लिए कैसा जाने वाला है, आपकी लव लाइफ, आपकी मैरिड लाइफ कैसी रहेगी, इसके बारे में, आपके रिलेशनशिप के बारे में बात करने वाले हैं। दोस्तों यह channel love tips with Atul ji, इस चैनल पर केवल और केवल लव वीडियोस मिलते हैं, लव टॉपिक पर ही वीडियो मिलते हैं। तो आप अगर इस लव राशिफल को देखते हैं तो आपको केवल और केवल लव के बारे में जानकारी मिलती है। इस चैनल को देखते हैं तो केवल और केवल रिलेशनशिप के बारे में बात होती है। लेकिन अगर आप देखना चाहते हैं, आप अपना अन्य चीज़ों के बारे में, करियर रिलेटेड अपना राशिफल देखना चाहते हैं, तो आप हमारे दूसरे चैनल पर जा सकते हैं जिसका नाम एस्ट्रोलॉजर atul tripathi है। उस चैनल का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, अथवा आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जा कर के देख सकते हैं, वहाँ पर आपको मिल जाएगा। दोस्तों अगर हम बात करते हैं आपकी लव लाइफ की, तो सबसे पहले बात करेंगे सिंगल लोगों के लिए। सिंगल के लिए क्या स्थितियां रहेंगी? सिंगल जो लोग हैं उनके लिए स्थितियां ये कहती हैं कि इस महीने में, जनवरी के महीने में खास करके आपको कोई ना कोई मिलने वाला है और आपको प्रपोज करेगा। आपके लिए खास उमंग और एक विश्वास जागृत होगा। जो आपका विश्वास खत्म हो गया था वो विश्वास पुनः जागृत होगा इस महीने में। लेकिन आपको कुछ विशेष राशियों से ही अगर प्रपोजल आए तो एक्सेप्ट कर लेना, नहीं तो आपको प्यार मिलना अभी वर्तमान समय में लंबा टिकना किसी के साथ में मुमकिन नहीं है। जनवरी के महीने में तो बिल्कुल भी नहीं है। खास करके ये स्थितियां बन जाती हैं कि जनवरी के महीने में आपके जो पार्टनर होंगे वो एक तरह आपकी तरह आपकी तरफ लॉयल नहीं होंगे, तो उस वजह से परेशानी आएगी। तो इसलिए कुछ राशियों के नाम मैं बताता हूं वीडियो के लास्ट में। उन राशियों के अगर आ, होते हैं आपके पार्टनर आपको प्रपोज करने वाले, या आप जिसे प्रपोज करना चाहते हैं वो उन राशियों के होते हैं, तब तो उनके साथ में आप जा सकते हैं, अन्यथा आपको मैं नहीं कहूँगा कि वहाँ पर आप जाएं। यहाँ पर आपको उन राशियों के साथ में ही जाना चाहिए, वहाँ से प्यार मिलेगा और सम्मान मिलेगा, विश्वास मिलेगा और आपका विश्वास भी उन्हीं पे कहीं ना कहीं जागृत होगा। अब दोस्तों हम बात करते हैं जो लोग रिलेशनशिप में हैं उनकी। तो दोस्तों यहाँ पर आपके रिलेशनशिप की स्थितियां काफ़ी खराब होती जा रही हैं। हो सकता है कि आपने बीते कुछ दिनों पहले आपके रिश्ते खराब हो गए हों, बीते कुछ दिनों पहले आपके रिश्ते आपके पार्टनर से ज़्यादा खराब हो गए हों, चिड़चिड़ापन आपको ज़्यादा आ रहा है अभी वर्तमान समय में, और उससे भी ज़्यादा आप कंफ्यूजन में हैं। और इसमें खास करके स्थितियां ये बनती हैं कि आपके पार्टनर जो हैं, जिन्होंने आपको छोड़ा है, जिनसे आपका ब्रेकअप हुआ है, उन्हें गलती का एहसास होगा। और अभी अगर आपको आपके पार्टनर इग्नोर कर रहे हैं तो उसकी एकमात्र वजह आप खुद हैं।
एकमात्र वजह आप खुद हैं, ऐसा कहना तो चलो गलत भी होगा, क्योंकि उसकी एक वजह वो खुद भी है, क्योंकि उसने आपको पहले इग्नोर किया, उससे आप उदास हुए और चीज़ों को आपने अपने आप पर ध्यान नहीं दिया। वर्तमान में आप देखेंगे तो आपके चेहरे की चमक डाउन होगी और चीज़ों को आप उस तरीके से, जिस तरीके से शुक्र की जो भूमिका होती है वो आपके चेहरे पर नज़र नहीं आ रही है। तो मैं आपको ये सुझाव दूंगा कि आप अपने चेहरे की चमक को बढ़ाइए और अपने आप पर ध्यान देना प्रारंभ कीजिए, तभी आपके पार्टनर आप पर आकर्षित होंगे। अभी वर्तमान की स्थिति ये कह रही है कि आप खास करके अपने ऊपर ध्यान नहीं दे रहे हैं, उदास चेहरा और जो ज़्यादातर चिंतायुक्त चेहरा आपका है, उस वजह से आपके पार्टनर आपके चेहरे को देख करके फिर से लौट सकते हैं। उन्हें अपनी गलती का एहसास हुआ है और वो आपकी लाइफ में आना चाहते हैं। हो सकता है कि आ जाएं और इस महीने स्थितियां ज़्यादा बनती हैं, लेकिन खास ये ध्यान रखना है कि आप वीडियो कॉल पर या वैसे मुलाकात हो सकती है, तो इसमें बातचीत या मुलाकात या वीडियो कॉल पर बात हो तो यहाँ पर आपको ये ध्यान में रखना है कि आपके चेहरे की चमक या आपकी उदासी भरे चेहरे को देख करके, आपकी ज़्यादा इमोशनल बातों को सुन करके, आपको परेशान देख करके वो फिर से आपके साथ में ना रहे। आपको ये अजीब लगेगा सुनने में, क्योंकि कोई भी प्यार करता है तो वो यही चाहता है कि उनका पार्टनर आप उन्हें समझे, उनकी उदासी या उनकी टेंशन, उनकी परेशानियों को समझे, उसका सुख दुख में साथ दे। लेकिन यहाँ पर आपका पार्टनर ठीक एक अलग विपरीत स्थिति का होगा, जो आपके इमोशन, फीलिंग इत्यादि को ना समझ करके बल्कि वो चीज़ों को खुश या पॉजिटिवली देखना चाहता है। तो पॉजिटिव आप अगर बन जाएं और अपने चेहरे पर मुस्कान ले आएं तो आपकी लाइफ में वो फिर से वापस आ सकता है। अपने चेहरे की चमक को बढ़ाएं। चेहरे की चमक को बढ़ाने का तात्पर्य केवल यह है कि आप अपने आप पर ध्यान दें, अपनी चीज़ों पर ध्यान दें, उदास ना रहें, हंसते खेलते रहें, मुस्कुराते रहें। दोस्तों, अगर हम बात करते हैं खास करके आपकी मैरिड लाइफ की, तो मैरिड लाइफ की स्थितियां काफ़ी अच्छी नहीं हैं। मैरिड लाइफ में कन्फ्यूजन्स बहुत ज़्यादा हैं, परेशानियां बहुत ज़्यादा हैं और रिश्ते टूट रहे हैं। और इस पूरे महीने में खास करके 4 जनवरी से लेकर के 28 जनवरी तक की स्थितियां आपके पार्टनर के एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर की ज़्यादा बन जाती हैं। आपके पार्टनर के एक्स्ट्रा अफेयर्स ज़्यादातर बनेंगे। उससे भी ज़्यादा स्थितियां ये हैं कि आपके पार्टनर आपसे बातें ज़्यादा छिपाएंगे, तो मैरिड लाइफ में ये प्रॉब्लम ज़्यादा क्रिएट होगी। उससे भी बड़ी स्थिति ये बन जाएगी कि इस महीने गुप्त शत्रु कह लीजिए या सौतन या कहें कि आपके थर्ड पार्टी आपके लिए आपके पार्टनरशिप में कोई थर्ड पार्टी, जैसे कि रिलेशन, अदर रिलेशन बता रहे हैं, एक्स्ट्रा अफेयर इत्यादि, वही थर्ड पार्टी आपको ज़्यादा परेशान कर सकती है, उससे आपकी चिंताएं भी बढ़ सकती हैं। आपकी आदत है कि आप चीज़ों को ज़्यादा गंभीरता से लेते हुए उन पर खोजबीन रिसर्च कर देते हैं और आपका एक सिक्स सेंस जो है वो बहुत ही सही लगता है, तो आपको इन चीज़ों के बारे में पता भी चल जाएगा और आपका मन भी कह देगा कि हाँ, जो बातें आप सोच रहे हैं वो सच हैं और वो जो आप सोच रहे हैं वो सच होगा। तो ये खास करके आपके लिए मैरिड लाइफ के लिए ख़राब हो जाएगा। अब हम बात करते हैं एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर की, या आपके लिए पहले लव मैरिज की बात कर लेते हैं। लव मैरिज की स्थितियां ज़्यादा अच्छी नहीं हैं इस महीने। लव मैरिज की स्थितियां अगर बन भी रही थी तो वो भी बिगड़ सकती हैं, लेकिन इस महीने अगर बात करना चाहते हैं तो 28 जनवरी के बाद में बात करें तो आपके लिए काफ़ी स्थितियां बन सकती हैं। अब दोस्तों यहाँ पर हम आपको बहुत विस्तार से खास करके ये बात बता दें कि यहाँ पर आपके लिए एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर की स्थितियाँ काफ़ी पॉजिटिव बन रही हैं, काफ़ी अच्छी बन रही हैं, उसमें स्थितियाँ काफ़ी अच्छी हैं, सकारात्मक हैं। लेकिन लिव इन में जो लोग रहते हैं उनके लिए थोड़ा बहुत मतभेद हो सकता है या एक चीज़ों एक दूसरे को समझने की या किसी बात पर बहस ना हो बहस ना हो जाए, ऐसी स्थितियां बन सकती हैं, बहस हो सकती है और एक दूसरे को समझने की कोशिश ना करें लिव इन में रहते हैं तो ये स्थितियां ज़्यादातर बन सकती हैं। दोस्तों अगर हम बात करते हैं उन तीन राशियों की, वो तीन राशियां कौन सी हैं जिनके लिए स्थितियां क्या बनती हैं। अगर उन तीन राशियों के पार्टनर हैं तो आपके लिए हो सकता है कि वो लाइफ में पुनः वापसी करें। उसके साथ साथ ये भी हो सकता है कि अगर उन राशियों के पार्टनर आपके हैं तो अगर ब्रेकअप हुआ है तो उन्हें अपनी गलती का एहसास हो सकता है, वो आपको समझने का प्रयास कर सकते हैं। रिलेशन सही नहीं चल रहे हैं तो सही हो सकते हैं 4 जनवरी के बाद में। और दोस्तों अगर देखा जाए तो आपके अगर इन तीन राशियों के पार्टनर हैं तो वो अपने घर पर भी बातचीत कर सकते हैं, आपको लेकर के शादी इत्यादि की भी बात कर सकते हैं। अब दोस्तों देर ना करते हुए उन राशियों के नाम बताते हैं, लेकिन राशियों के नाम जानने से पहले आपको मैं बता दूं कि आप लोग जो नंबर दिया है ये पर्सनल रीडिंग के, के लिए, अपनी लव लाइफ के बारे में जानने के लिए, अपने पार्टनर के नाम और अपने नाम से या फेस रीडिंग के जरिए अथवा आप अपनी कुंडली के जरिए, डेट ऑफ बर्थ टाइम के जरिए, हस्तरेखा के जरिए, जैसे भी जानते हैं, उसका एक शुल्क है और वो पेड सर्विस रहती है। तो वहाँ पर आप जाएंगे और व्हाट्सएप पर आपको सीधा और सीधा एक जो फीस का हमारा लेटर होता है वो भेजा जाता है। फीस जो उस पर पूरी तरह से मेन्यू कार्ड बोल सकते हैं वो भेजा जाता है। तो आप अगर ये सोचते हैं कि हम सीधा डायरेक्ट पैसों की बात करते हैं तो आप बिल्कुल भी मैसेज ना करें, क्योंकि हाँ मैं केवल केवल पहले बात करता हूँ अपनी फ़ीस की, जब अपॉइंटमेंट बुक हो जाता है उसके बाद में ही हमारी बात होती है। तो आप इस उम्मीद से बिल्कुल भी मैसेज ना किया करें कि इस पर बात करने से आपकी बात मुझसे डायरेक्ट हो जाएगी या आपकी बात का कोई आंसर मैं दे दूंगा। एक क्वेश्चन भी, कोई एक सवाल भी हमारे यहाँ फ्री नहीं है, ठीक है। तो इस बात का विशेष ध्यान रखें, अन्यथा आप बिल्कुल भी मैसेज ना करें। दोस्तों अब हम उन राशियों के बारे में जानते हैं। राशि नंबर वन आपके लिए बहुत अच्छी स्थिति जो राशि की रहती है अभी खास करके जनवरी में रहेगी, ये वृषभ राशि। दूसरी राशि है कर्क राशि, इसके साथ में भी स्थितियां काफ़ी अच्छी रहेंगी। और तीसरी राशि है मीन राशि, इसके साथ में भी स्थितियां काफ़ी बेहतर रहेंगी। अब दोस्तों इन तीन राशियों के साथ में तो अच्छी रहेंगी, लेकिन एक राशि ऐसी है जिसका व्यक्ति अगर आपको प्रपोज करता है तो आप उसका प्रपोजल एक्सेप्ट ना करें, या स्थितियां रिलेशन की ज़्यादा खराब हो सकती हैं। वो राशि कौन सी है? वो राशि है तुला राशि। तुला राशि के साथ में रिलेशन बहुत खराब हो सकते हैं। तुला राशि का पार्टनर अगर आपको प्रपोज करता है तो आपके झगड़े इत्यादि बहुत ज़्यादा होंगे, चिड़चिड़ापन ज़्यादा होगा और रिलेशन बिल्कुल भी अच्छे नहीं रहेंगे। तुला राशि का पार्टनर अगर आपका होगा तो वो आपको इग्नोर भी बहुत ज़्यादा करेगा। दोस्तों यह थी आपके लिए स्थितियाँ और आपके लिए आपकी लव लाइफ ये कहती है। अगर आपको लव राशिफल पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, साथ ही साथ चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को जितना हो सके शेयर करना ना भूलें। दोस्तों आप इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज पर फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।